खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं अपना सबसे विश्वसनीय चैनल India Time 24 News. हाल ही में फिल्म एक्टर Amir khan की एक फोटो वायरल हुई जिसमें वो तुर्की में वहां के राष्ट्रपति की पत्नी से मुलाकात करते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल तुर्की से भारत के संबंध अच्छे नहीं हैं, इसलिए इस फोटो को देखकर भारतीयों का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। इस फोटो को लेकर जमकर राजनीति हुई, लेकिन Amir khan की हर फिल्म के आने से पहले कुछ ना कुछ Congtroversy क्यों होती है, हमारी आज की ये रिपोर्ट इसी पर आधारित है। भले ही Amir khan कम फिल्में करते हैं, लेकिन उनकी लगभग हर फिल्म पर कोई ना कोई विवाद जरूर होता है। कभी फिल्म के सीन्स तो कभी उनके प्रमोशन का तरीका उनके लिए सुर्खियों में आने का सबब बन जाता है। फिल्म PK के समय आमिर बड़ी मुश्किल में फंसे थे। फिल्म में एक सीन दिखाया गया था जिसमें शंकर भगवान बना आदमी शहर भर में भागता है और आमिर उसके पीछे होते हैं। इस सीन को यूं तो स्टोरी की डिमांड बताया गया, लेकिन सवाल उठे कि मनोरंजन के नाम पर देवी देवताओं का अपमान भला क्यों किया जा रहा है। Amir khan पर इस सीन को लेकर सवालों की बौछार हो गई थी। धर्म गुरुओं ने उन्हें कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया था। फिल्म PK के प्रमोशन और पोस्टर्स की बात करें तो जहां प्रमोशन को लेकर आमिर के अंदाज को पसंद किया गया, तो वहीं उनका ये पोस्टर सबसे बड़े विवादों में से एक का हिस्सा बना था। आमिर का ये नग्न अवतार काफी लोगों को नाराज कर गया था और इसे अश्लील भी बताया गया था। Amir khan का विवादों से नाता बहुत पुराना है। करीब पांच साल पहले Amir khan विवादों में तब आए जब उन्होंने असहिष्णुता के मसले पर यह कह दिया था कि उनकी पत्नी को भारत में रहने में डर लगता है। इस बयान के बाद Amir khan को विरोध का सामना करना पड़ा था। उनका ये बयान सरकार को भी हजम नहीं हुआ था। शायद यही वजह थी कि जनवरी 2017 में Amir khan को इनक्रेडिबल india यानी अतिथि देवो भव के ब्रांड एम्बेसडर पद से हटा दिया गया था। वर्ष 2006 में Amir khan ने नर्मदा बचाओ आंदोलन को अपना समर्थन दिया। मेधा पाटकर के साथ वो अपने धरने पर बैठ गए। उनके इस कदम को लेकर उनका जबरदस्त विरोध हुआ। उस समय गुजरात में उनकी फिल्म थिएटर में नहीं लगने दी गई। Amir khan अक्सर विवादों में रहते हैं तो कई बार Bollywood के सितारों से भी पंगा लेकर उन्होंने सुर्खियां बटोरी हैं। Amir khan ने ब्लैक फिल्म को लेकर अमिताभ बच्चन पर टिप्पणी की थी। आमिर ने अपने ब्लॉग में लिखा था कि ब्लैक में अमिताभ का अभिनय उनके सिर के ऊपर से निकल गया। आजकल Amir khan क्यों सुर्खियों में बने हुए हैं, दिखाएंगे आपको एक बहुत ही छोटे से ब्रेक के बाद। भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट दिल्ली का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और helping staff. Doctor C M Bhagat द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
और ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आमिर खान की अगली फिल्म Lal singh chadda आने वाली है, लेकिन इन दिनों भी फिल्म अभिनेता सुर्खियों में बने हुए हैं। वजह है उनका टर्की के राष्ट्रपति की पत्नी के साथ मिलना। इस बारे में तुर्की के राष्ट्रपति की पत्नी एमिन एर्दोगन ने ट्वीट कर बताया। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, दुनिया के जाने माने भारतीय अभिनेता, फिल्मकार और निर्देशक आमिर खान इस्तांबुल में हैं। ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि आमिर खान ने अपनी नई फिल्म Lal singh chadda की शूटिंग तुर्की के तमाम हिस्सों में करने का फैसला किया है। इसके बाद से ही आमिर खान जमकर ट्रोल होना शुरू हो गए। आमिर खान अपनी हर फिल्म से पहले Congtroversy में तो आ जाते हैं, लेकिन उनकी फिल्म बिजनेस भी रिकॉर्ड तोड़ करती है। अब Lal singh chadda को लोग कितना पसंद करेंगे ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News. नमस्कार।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।